YouTube channel E R P K classes Patna. आज हम लोग देखेंगे एट आठ सितंबर दो का सेकंड शिफ्ट का जो थर्ड फ़ेज़ में एग्जाम चल रहा है उसका हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। Original hundred percent original question यहाँ पर मिलेगा। आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जब भी वीडियो बनेगा आप लोग के लिए एकदम बेस्ट क्वेश्चन आपको मिलेगा, ORIGINAL क्वेश्चन मिलेगा। आप लोग बस इस पर बने रहिएगा। पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया था, एट आठ सितंबर सेकंड शिफ्ट में आज का एनालिसिस, फुल एनालिसिस क्वेश्चन हम करवाएंगे। बहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे, वन्य जीव एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर, दो हज़ार दो हज़ार का नोट पर किसका चित्र है, तब ज्ञान का ये सब क्वेश्चन आज आज के शिफ्ट में आपका पूछा गया है। जो भी क्वेश्चन बता रहे हैं सब ORIGINAL क्वेश्चन आपका है। देखिएगा न्यूलैंड के समय ज्ञात तत्वों की संख्या कितना थी, ये क्वेश्चन पूछा गया था। न्यूलैंड के समय ज्ञात तत्वों की संख्या 56। आवर्त सारणी में कितने वर्ग समूह में आवर्त कितने हैं, और अठारह पूछा गया था तो अठारह अठारह आवर्त सात वर्ग होता है। इसमें आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि आवर्त सारणी में कितने वर्ग और समूह होते हैं, एक क्वेश्चन एक पूछा गया था। जनसंख्या नियंत्रण कैसे किया, ऑप्शन आपको दिया गया था, चार ऑप्शन पे उस पर बनाना था। जगन्नाथ मंदिर कहाँ स्थित है, तो जगन्नाथ मंदिर आपको पता है कि पुरी उड़ीसा में स्थित है। गिरना पूर्णा किसकी सहायक नदी है, तो आपका ताप्ती नदी का सहायक नदी है गिरना और पूर्णा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जनरेटर जो है कि किस सिद्धांत पर कार्य कर पूछा गया था। देखिएगा पीएच वैल्यू आपका दिया हुआ था, पीएच वैल्यू दिया हुआ था कि लेस देन छः है, क्या है लेस देन छः है, अगर दिया गया था लेस देन छः है तो क्या होगा, this is the होगा। अगर ग्रेटर देन नाइन है तो क्या होगा, क्षार होगा, प्रबल क्षार इसको हम बोलते हैं, दुर्बल अम्ल इसको बोल सकते हैं। लेस देन छः, लेस देन छः ऐसे भी है तो इसको बोल सकते हैं, ऑप्शन के अनुसार हमको बनाना था। धर्म की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में है, तो पच्चीस से अट्ठाईस में है। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि दो हज़ार ग्यारह के समय, दो हज़ार ग्यारह के जो जनगणना आपका हुआ था, जनगणना के समय सबसे कम बोली जाने वाली भाषा क्या क्या थी, उड़िया थी, असम थी, ऐसा करके दिया हुआ था उसमें ऑप्शन के अनुसार उसमें मारना था क्वेश्चन। असम में सात दिन का पर्व क्या माना जाता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था कि सात दिन का पर्व जो मनाया जाता है बिहू मनाया जाता है, असम में बिहू एक पर्व होता है। आर्टिकल सत्रह का संबंध क्वेश्चन ही पूछा गया था। अब देखिए हर एग्जाम में आपको बताया था कि हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, लेंस से क्वेश्चन पूछा जा रहा है और न्यूमेरिकल तो हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इससे देखिएगा इसका क्वेश्चन एक पूछा गया था आपका उत्तल लेंस से पूछा गया था क्वेश्चन। उत्तल लेंस से क्या क्वेश्चन पूछा गया, इकोनॉमिक दिया गया था कि पी दे दिया, एफ पूछ रहा था। बेसिक क्वेश्चन एक पूछा गया था, उससे रिलेटेड एक बेसिक क्वेश्चन पूछा गया था, लेंस से रिलेटेड एक क्वेश्चन भी। लेंस का आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उत्तल लेंस, अभिसारी अपसारी लेंस से क्वेश्चन एक दिया गया था। अवतल दर्पण से एक न्यूमेरिकल दिया हुआ था, यू निकालना था, आपका एफ दे दिया गया था और भी दे दिया गया था, इसे एक क्वेश्चन पूछा था। और एक धारा निकालने के लिए बेसिक क्वेश्चन दिया था, भी बराबर I R से क्वेश्चन से दम डायरेक्ट पुट कीजिए, डायरेक्ट आप लोग बना लीजिएगा। बस फार्मूला विद्युत धारा का आप लोग जाइएगा पढ़ के आराम से करके आइएगा। न्यूलैंड का अष्टक नियम से क्वेश्चन दिया गया था, उदासीन अभिकरण अभिक्रिया से क्वेश्चन था।
लसिका द्वारा पाचन किससे होता है? आज का शिफ्ट में लगता है कि आठ से दस क्वेश्चन आपका पूछा गया था, बायोलॉजी से क्वेश्चन पूछा गया था। लसिका के द्वारा किसका पाचन होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मैथ से क्वेश्चन देखिएगा, मैथ का भी ORIGINAL QUESTION है, सब है। समचतुर्भुज का विकर्ण दिया हुआ है छियानवे और एक सौ दस, तो उसका परिमाप निकालना था। दो संख्याओं का अंतर पाँच अनुपात सात है तो उसका योग इतना दिया हो तो इसको इसका अंतर निकालना था। आप लोग बना सकते हैं five x plus seven x और five x plus seven x इतना दिया हुआ है, बारह एक्स और तीन सौ साठ निकाल सकते हैं। एक बेलन की त्रिज्या दस सेंटीमीटर, उसको ऊंचाई इतना है तो आयतन क्या होगा, फाइव स्क्वायर एच पर पुट करके आप लोग निकाल सकते हैं। एक घनाभ के तीन अलग अलग फलक का क्षेत्रफल दिया हुआ था, छियासठ, एक सौ आठ है, एक सौ अंठानवे, तो उसका आयतन पूछ रहा था। देखिएगा तीन अलग अलग दिया था, एल बी दिया हुआ है, एल बी बराबर क्या दिया हुआ है, छियासठ दिया हुआ है, और क्या बी एच बराबर कितना दिया हुआ है, एक सौ आठ दिया हुआ है, और एल बी बी एच और एल एच दिया हुआ है आपका कितना, एक सौ अंठानवे। तीनों को गुना कीजिएगा तो L square B square H square आ जाएगा, गुना कर दीजिएगा, एल बी एच निकालना है तो आपको अंदर रूट में कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। देखिएगा एक क्वेश्चन इसे पूछा गया था, क्या पूछा गया था कि इसका दिया हुआ था अल्फा, अल्फा के पावर फोर और बीटा के पावर फोर निकालना था, तो इसका शून्य का निकाल लीजिए, अल्फा और बीटा का वैल्यू निकाल, अल्फा वन और बीटा का माइनस थ्री आएगा, इसे निकाल के इसमें आप लोग पुट कर सकते हैं, पुट करके आप लोग निकाल सकते हैं, इसका खुद से आप लोग निकाल लीजिएगा। इसका क्वेश्चन पूछेगा था मूल वास्तविक है कि नहीं, मूल वास्तविक अगर कब होगा, डी ग्रेटर देन जीरो वास्तविक मूल असमान होगा, डी लेस देन जीरो मूल क्या होगा, काल्पनिक होगा। इसका निकालते तो नेगेटिव वैल्यू आता था, मूल क्या हो जाएगा आपका, काल्पनिक हो जाएगा। एक एज से तीन क्वेश्चन पूछा गया था, एज से क्वेश्चन क्या पूछा गया था हम लोग देखते हैं। एज से क्वेश्चन माता पिता की उम्र वाला पूछा गया था, माता और पिता के मान की उम्र जो है कि माता पिता से पाँच साल बड़ी है, और बोला गया था कि पाँच साल के बाद इनका उम्र जो है कितना अनुपात इतना हो जाता है। इसे क्वेश्चन एक ऐसे करके पूछा गया था, बहुत ईजी क्वेश्चन पूछा गया था। प्रॉफिट और लॉस से क्वेश्चन पूछा गया था, इजी इजी क्वेश्चन पूछा गया था कि पाँच सौ में कोई सामान को खरीदे डाटा चेंज हो सकता है, अच्छा उसमें बेचता कितना लाभ या हानि होता है। और फिर ऐसे क्वेश्चन पूछा गया था, दस संख्याओं का औसत छियालीस है और एक सौ बयालीस की जगह हम बयालीस लिख दिया गया है, तो सही का औसत क्या होगा, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये रेलगाड़ी से क्वेश्चन बहुत पूछ रहा है, क्वेश्चन विपरीत वाला पूछ रहा है क्वेश्चन कि कभी कभी पूछ देता है रेलगाड़ी की लंबाई निकाल निकालिए, ऐसा क्वेश्चन दिया जा रहा है। रेलगाड़ी के विपरीत में निकाला, हम विपरीत दिशा से एक क्वेश्चन पूछा गया था। माध्य निकालने के लिए देखिए फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया था माध्यिका निकालना, माध्यिका बहुलक क्या होगा, तो बहुलक थ्री इंटू माध्यिका इंटू फोर इंटू माध्य होगा, टू इंटू माध्य होगा। आपकी पूछा गया था माध्य निकालने के लिए अच्छे से आप लोग पढ़िएगा, बारंबारता भी कभी कभी बारंबारता शेरनी से जो होता है कि मध्य मान ये सब विचलन ये सब अच्छे से पढ़ के आप लोग जाइएगा। अब देखते हैं रीजनिंग से क्वेश्चन। रीजनिंग से क्वेश्चन क्या पूछा गया था, रीजनिंग से आपका क्वेश्चन था सीटिंग अरेंजमेंट से सात से आठ क्वेश्चन पूछा जा रहा है। एक आपका जो है ये वाला कि राम जो है कि श्याम से छोटा है बड़ा है ऐसे करके, ये वाला आपका ये वाला एक क्वेश्चन पूछा गया था। और आपका ये वाला क्वेश्चन पूछा गया सात गो आठ गो जो है कि टेबल पर बैठा हुआ है, इसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये लेंदी थोड़ा टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा है, बैठाने में अगर ना बने तो आगे इसको बढ़ जाना है, छोड़ देना, आगे बढ़ के बनाना है इसको क्वेश्चन को। दो क्वेश्चन आपका सीरीज से देखिए, सीरीज से क्वेश्चन पूछा गया था, जोड़ घटाव वाला क्वेश्चन पूछा गया था, सीरीज से क्वेश्चन पूछा गया था, आठ दे दिया बीस दे दिया, ऐसे करके जोड़ घटाव वाला गुण क्वेश्चन था, ईजी क्वेश्चन था। डायरेक्शन से भी दो से दो क्वेश्चन था, डायरेक्शन से क्वेश्चन था, ईजी क्वेश्चन था कि बोला गया था उत्तर दिशा की ओर इतना चलता है, फिर दाएँ मुड़ जाता है, फिर बाएँ मुड़ता है, ऐसा करके क्वेश्चन है कि दो को क्वेश्चन पूछा गया था। सालिलिम से दो तीन क्वेश्चन पूछा गया था कि कुछ बैल गाय है, कुछ गाय भैंस है, ऐसे करके पूछा गया था। एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, इसे दो से तीन क्वेश्चन पूछा गया था। और एक सीरीज से ऐसा क्वेश्चन आता है, सीरीज से एक और क्वेश्चन पूछा गया था जैसे में एक क्वेश्चन होता है कि ए बी सी डी वाला जो होता है कि ए ए बी खाली स्थान बी सी ए खाली स्थान, ऐसे क्वेश्चन दो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। आप लोग है कि अच्छे से पढ़ के इसको जाइएगा, ऐसा ही क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। अगले माने कि शिफ्ट का अगले अगर, अगर एग्जाम आपका नेक्स्ट डे है तो आप लोग अच्छे से पढ़ के जाइएगा। हम बता देते हैं कि जो आपका लेंस, लेंस जो आपको है कि लेंस आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा, लेंस पढ़ के जाइएगा, दर्पण अच्छे से पढ़ के जाइएगा, विद्युत धारा अच्छे से पढ़ के जाइएगा, विद्युत धारा का न्यूमेरिकल खास करके, और आपका जो है आपका आवर्त सारणी, आवर्त सारणी से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इस टोटल इससे मिला के कम से कम छः सात से आठ क्वेश्चन पूछा जा रहा है। आप लोग के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। हम आशा करते हैं कि वीडियो आप लोग को अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही अपलोड किया जाएगा। Thank you all of you.